हाय, आपके साथ मैं हूं Surabhi Sharma. India T V YouTube channel subscribe करिए, बेल आइकन दबाएं।
हमारे अगले दो सवाल हैं, दोनों सवाल स्क्रीन पे आ जाएं आ, कि पहली डोज के बाद कितनी प्रोटेक्शन मिलती है और दूसरी डोज लगने के कितने समय के बाद आप ये कह सकते हैं कि वैक्सीन आपको जितनी मैक्सिमम प्रोटेक्शन दे सकती थी उतनी आपकी बॉडी में आ गई है। डॉक्टर सुरेश।
देखिए, जो भी इंटरनेशनल स्टडी हुई है, जो लैंसेट में पब्लिश हुई है, New England Journal of Medicine में, और जो दुनिया के तमाम रेप्यूटेड जर्नल हैं, जो भी बीस हजार से ज्यादा का डेटा वैक्सीन का है, तो वो ये दर्शाती है कि जो फर्स्ट डोज है और जो सेकंड डोज है उनके अलग अलग उन्होंने एंटीबॉडी लेवल देखा कि एक डोज दिया तो कितना एंटीबॉडी बना, दो दिया तो कितना बना, और कितने लंबे टाइम तक वो रहा, और कब हमें ज्यादा बूस्टर डोज की आवश्यकता है। तो ये सारा जो डाटा एनालिसिस किया और सारी जो स्टडीज का रिव्यू किया, उसके बाद इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि जो वैक्सीन का जो डोजेस है अलग अलग मैन्युफैक्चरिंग का जो उनके मापदंड है उसके हिसाब से होता है। एक कोई भी वैक्सीन हंड्रेड परसेंट एफिकेसी नहीं होती है। आपने देखा होगा कि किसी का जो सेफ्टी और एफिकेसी है वो अलग अलग जो वैक्सीन है उसका अलग अलग है। एफिकेसी अस्सी परसेंट टू नब्बे परसेंट है। वैक्सीन लेने के बाद भी दस से बीस परसेंट लोग ऐसे होते हैं जिसमें एंटीबॉडी नहीं बनती है। आपने दो डोज ले लिया फिर भी आपको दस से बीस परसेंट ऐसे लोग होंगे कि उसमें एंटीबॉडी नहीं बनती है। Depend on individual immunity. So we can broadly say that if we give the vaccine, it depends that uh, if we give uh, the first dose and then second dose after three months, then the response is also as good as it is given in the four to six week duration.
ji
This is already proven by the scientific studies, by the analysis of all the data, and the scientific evidence is there about this interval.
बिल्कुल। डॉक्टर मिश्रा, मैं सच्ची बोलूं तो ये तो मेरे मन का अपना सवाल है, क्योंकि मुझे चार दिन पहले वैक्सीन लगी है, तो रोज मन में ये ख्याल आता है कि अब मैं कितना प्रोटेक्टेड हूं आ, या मुझे कितने दिन के बाद थोड़ा सा मुझे डर ना लगे, ऐसी ऐसी स्थिति में आ जाएंगे भाई अब संक्रमण से मुझे खतरा कम है, ऐसी भावना कितने दिनों के बाद एक व्यक्ति में आनी चाहिए?
जब हमारे देश की सत्तर प्रतिशत पॉपुलेशन वैक्सीनेट हो जाए, क्योंकि जब तक सामने वाला इन्फेक्टेड है तब तक सोसाइटी की हर्ड इम्यूनिटी नहीं आएगी, और सोसाइटी की हर्ड इम्यूनिटी जरूरी है पैंडेमिक्स के लिए। इंडिविजुअल की इम्यूनिटी हो सकती है, लेकिन अगर आप ऐसे एनवायरनमेंट में घूमेंगे जहां वायरस का कंसंट्रेशन ज्यादा होगा, तो आपने ये भी सुना है कि वैक्सीन लगने के बाद भी लोग, आपको सिंगल डोज लगी, लोगों को डबल डोज के बाद भी इंफेक्शन हो सकता है। तो ये बात मान के चलिए कि जब तक सत्तर परसेंट पॉपुलेशन वैक्सीनेट नहीं हो जाती तब तक आपको अपने सारे गार्ड्स गार्ड्स ऑन करके रखने पड़ेंगे, यानी कि आपको कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर करना पड़ेगा। और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है मास्क है। मास्क हमारा पचानवे टू निन्यानवे परसेंट प्रोटेक्शन देता है, बाकी सारी चीजें एक से दो परसेंट ही हैं। तो मास्क को आप नहीं छोड़ सकते जब तक कि हमारे देश की लगभग सत्तर प्रतिशत जनसंख्या नहीं इनोकुलेट हो जाती। और सिर्फ हिंदुस्तान की नहीं, ग्लोबल आज तो ग्लोबलाइजेशन का जमाना है, हर जगह से एक दूसरी जगह वायरस पहुंच रहा है, तो ये समझ लीजिए कि जब पूरे विश्व को तभी मिलेगी इम्यूनिटी हर्ड जब seventy percent global population vaccinate हो जाएगी। इसलिए हमारी जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें इनोकुलेट करना है उतना ही अपने देशवासियों को और उसके अलावा पूरे विश्व को इनोकुलेट करना, तब हमारा विश्व।
ये जो आपने बात कही ये जो आपने बात कही सत्तर परसेंट आबादी वाली, दरअसल ये मेरा अगला सवाल आपसे होता, क्योंकि कल अमेरिका से ये खबर आई, वहां के राष्ट्रपति ने बाकायदा इसका अनाउंसमेंट किया कि अब उनके प्रशासन की तरफ से यह सुझाव दिया जा रहा है कि जिन भी लोगों को दो डोज लग चुकी हैं पूरी, वो मास्क उतार सकते हैं, जरूरी नहीं है उनके लिए मास्क पहनना। लेकिन उनकी आबादी और हमारी आबादी में बहुत फर्क है और मेरे ख्याल से वो उतने अनुपात में वैक्सीन लगा चुके हैं जितनी जिसकी बात आप कर रहे हैं। तो हम भी तब तक मास्क को अलविदा नहीं कह सकते जब तक हमारी सत्तर प्रतिशत आबादी कम से कम वैक्सीनेट ना हो जाए।
जी देखिए, नॉर्मली यही कहा जाता है जो स्टडी में निकला है कि सत्तर प्रतिशत पॉपुलेशन मिनिमम रिक्वायर्ड है, जबकि हम अपने को हर्ड इम्यूनिटी से प्रूफ मिल जाएगा ऐसा लगता है। लेकिन जैसा अमेरिका ने किया वैसा ही आज से करीब एक महीने पहले इजराइल ने किया था, वहां पे बासठ परसेंट वैक्सीनेशन हो गया था और उसके बाद उन्होंने वहां पे लोग विदाउट मास्क घूम रहे थे। तो आइडियल सिचुएशन यही है कि सत्तर प्रतिशत के ऊपर हो, लेकिन जैसे कि इजराइल ने में देखा हमने और अमेरिका में भी देखा, ये कह सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि चूंकि हमारे देश की पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज्यादा है तो हमें वेट करना चाहिए और सत्तर प्रतिशत मिनिमम जो एक साइंटिफिक डेटा अवेलेबल है, रिकॉर्ड अवेलेबल है, उसके ऊपर पहुंच जाए तभी हमें अपने गार्ड्स को ऑफ करना चाहिए, नहीं तो मास्क को मैंडेटरी रखना चाहिए।
डॉक्टर सुरेश, एक सवाल यह भी बार बार उठ रहा है कि क्या ये इस वैक्सीनेशन की जरूरत हमें हर थोड़े अंतराल पर पड़ेगी? कुछ लोग कहते हैं कि वायरस अपनी शक्ल, अपना स्वरूप बदल लेता है, म्यूटेट हो जाता है, तो शायद कुछ वैक्सीन उस पर कारगर ना रह जाएं। तो क्या हम ये माने कि हमें शायद हर साल या हर कुछ सालों में वैक्सीन लेनी पड़ा करेगी?
निश्चित रूप से डेफिनेटली, ये तो क्योंकि हर साल जो वायरस है म्यूटेंट होगा और आपको हर साल यदि एंटीबॉडी लेवल आपका मेंटेन uh, रखना है तो आपको डोज हर साल लेनी पड़ेगी। We have seen in the other viruses also, जो दूसरे वायरस, इन्फ्लुएंजा का जो वायरस है उसमें हमने देखा है कि uh, हर साल आपको वायरस uh, के खिलाफ uh, जो है इंजेक्शन और वैक्सीन लेना पड़ता है। सिमिलरली क्योंकि ये जो है उसी ग्रुप का वायरस है, uh, जो कोरोना वायरस है, so we have to ensure कि हर साल उसको वैक्सीन लगे। ऐसा बहुत ही आवश्यक है कि एक बार लें और हम ये सोचें कि हमारा लाइफ लॉन्ग हम उस बीमारी से बच जाएंगे, ऐसा नहीं है। Every year you have to take the vaccine because every year this is going to have different strain, different mutation, and most of these vaccines which are coming in the market now is giving protection for all uh, strains of the coronavirus.
तो इसका मतलब डॉक्टर साहब, ये जो हमारी वैक्सीन निर्माता कंपनियां हैं जो आज फुल कैपेसिटी पर चल रही हैं और तब भी हमें वैक्सीन की थोड़ी बहुत कमी तो है ही, ये अब निरंतर इसी पर काम करती रहेंगी, हर वर्ष नई किस्म की वैक्सीन आती रहेंगी।
Mutation के खिलाफ भी ज्यादातर वैक्सीन काम करती है। जी हाँ, जी हाँ।
डॉक्टर मिश्रा,
डॉक्टर सुरेश मेरे से सीनियर है, पर मैं पूरी तरह से एग्री नहीं करता इस बात से, क्योंकि it's too early to say कि हमें हर साल वैक्सीनेशन जरूरत पड़ेगी। और मुझे लगता है कि अगर एक साथ पूरे ग्लोब की सेवेंटी परसेंट पॉपुलेशन एक बार इम्यूनिटी आ जाएगी तो उसके बाद नेचुरल इम्यूनिटी आ जाएगी। मतलब मैं इसमें डाउटफुल हूं, चूंकि मैं सीधे ये नहीं कहना चाहता कि ये गलत है, क्योंकि मुझे भी नहीं पता, पर मेरा ये मानना है कि हर साल वैक्सीनेशन की जरूरत पड़े ऐसा शायद नहीं होगा।
अरे सर, ये एक अलग विषय हो गया, क्योंकि ये तो बात हुई कि वायरस अपना स्वरूप बदलेगा तो दवा बदलनी पड़ेगी। आमतौर पर जब हम वैक्सीन ले लेते हैं किसी भी चीज की, जैसे बच्चों को वैक्सीन लगती है तो दोबारा जीवन में उस बीमारी के लिए उनको दूसरी डोज नहीं लेनी पड़ती। ऐसे में इस वायरस के लिए जो हम लोग अभी वैक्सीन ले रहे हैं, ये कितने वक्त तक कारगर रहती है?
आमतौर पर छह से नौ महीने, six month to nine month
अच्छा, मतलब उसके बाद तो वैसे भी इसका इस दवा का असर चला ही जाएगा शरीर से, आप ये कह रहे हैं
कम हो जाएगा, उसका जो टाइटर है वो कम होता चला।
डॉक्टर मिश्रा?
मैं एग्री करता हूं कि छह से नौ महीने तक मैक्सिमम रह सकता है, लेकिन मैं ये भी आ, मतलब मेरा ये मानना है, साइंटिफिक ओपिनियन डिफरेंट हो सकते हैं, मेरा ये मानना है कि आ, जैसे ही पूरी पॉपुलेशन एक बार पूरे विश्व की इनोकुलेट हो जाएगी तो मुझे नहीं लगता है कि हर आदमी को वैक्सीनेट कराने की जरूरत पड़ेगी, क्यों क्योंकि नेचुरल इम्यूनिटी आ जाएगी, जैसा कि हम बाकी सारे वैक्सीनेशंस में देखते हैं। ये बात अलग है कि इन्फ्लुएंजा में कुछ वैक्सीन्स आती हैं जो हर बार चेंज होके आती हैं, लेकिन हर वायरस एक नया वायरस होता है और मेजॉरिटी वायरस में मुझे नहीं लगता कि लाइफ लॉन्ग बूस्टर की जरूरत पड़ेगी। तो मैं इससे बहुत इत्तेफाक नहीं रखता कि बार बार देनी पड़ेगी, बट इसमें कोई डाउट नहीं कि छह से नौ महीने का वैक्सीनेशन के बाद, छह से नौ महीने के बाद आपकी जो इम्यूनिटी होती है वैक्सीन के द्वारा जो मिली होती है वो धीरे धीरे खत्म हो जाती है।
अच्छा सर, एक सवाल ये भी है कि अभी चूंकि केंद्र सरकार की तरफ से ये बताया गया अभी कि अगस्त और दिसंबर के बीच में हमारे पास शायद अपनी आबादी के लिए जितनी जरूरी है वैक्सीन वैक्सीन की डोजेस हमारे पास उपलब्ध होंगी दो सौ करोड़ से ज्यादा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो शायद अब ये सोच रहे होंगे कि एक बार वो विदेशी कंपनियां भी आ जाएं, कोई नई वैक्सीन आ जाए तो तब हम देखेंगे और हम एक्सपर्ट से पता करके कि कौन सी बेहतर है हम वो लगवाएंगे। आ, ऐसा करना चाहिए या उनको एट the earliest जो भी वैक्सीन मौजूदा मिल रही है उसको तुरंत लगवा लेना चाहिए? डॉक्टर सुरेश, पहले आप।
ये बहुत ही महत्वपूर्ण आपने सवाल पूछा कि जो भी वैक्सीन आपको मिले वो आपको तुरंत लगवा लेनी चाहिए। आप ये सोचें कि हम एक इंपोर्टेड वैक्सीन लगवाएंगे या फाइजर की या मॉडर्ना की या विदेश से वैक्सीन आएगी और तब तक आप इंतजार करेंगे, तब तक आप बहुत लेट हो चुके होंगे, क्योंकि अभी जो करंट लेवल ऑफ इन्फेक्शन है बहुत ज्यादा है, बहुत तेजी से फैल रहा है। यदि आप आपको और अपने परिवार को बचाना है तो जो भी वैक्सीन आपको उपलब्ध हो आसानी से उपलब्ध हो, तुरंत आप उसको लगवा लीजिए, क्योंकि बहुत ज्यादा फर्क नहीं है ए ब्रांड में और बी ब्रांड में और सी ब्रांड में। ये सब भ्रम ज्यादा है। Most of the vaccine are as good as any of the international brand. और जो इंडिया में जो मैन्युफैक्चर हुआ है, हमें तो गर्व होता है कि हिंदुस्तान जो कि पूरे विश्व का लीडर है वैक्सीनेशन का, और इतनी अच्छी जो दो वैक्सीन निर्मित हुई है और दोनों क्लास वैक्सीन है। और यदि कोई बाहर से भी वैक्सीन मिलती है और यदि इंडियन वैक्सीन का कहीं पे कोई प्रॉब्लम होता है, बाहर से जो भी मिले उसको आप go ahead and take the vaccine. It is not that you have the preference or choice that you will get only this, this, this only.
Ji ji ji,
It's, it hardly matters.
ये आपने अच्छा अच्छा मैसेज दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सुरेश, डॉक्टर मिश्रा, आप दोनों का आज इन महत्वपूर्ण सवालों के जवाब देने के लिए धन्यवाद।
Thank you.
और कोवैक्सीन को लेकर सरकार ने अब क्या बड़ी बात कही आपको बताएंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
Hi, I am Surabhi Sharma. खबरों से अपडेट रहने के लिए India T V YouTube channel subscribe करिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं। जुड़े रहें India TV के साथ।